स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। इस वीडियो में हम लोग बट्टा, जिसे हम चल भाषा में छूट बोला जाता है, इसे अंग्रेजी में सेल कहा जाता है। हम लोग प्रायः दशहरा, दीपावली, ईद, सरहुल, क्रिसमस आदि त्योहारों पर कपड़े की दुकान में सेल लगती है है ना। बड़े बड़े दुकान में, बड़े बड़े इलेक्ट्रॉनिक में क्या होता है कि सेल लगा हुआ होता है। सेल को जिसे बट्टा या छूट बोला जाता है है ना। तो आखिर ये बट्टा छूट है क्या? कोई भी दुकान में अगर बोल देगा कि आप इस पर ये, ये जीन्स या कपड़ा खरीदेंगे तो आपको इस पर सेल मिलेगा। तो ये सेल है क्या? सेल का मतलब है कि जो उस वस्तु का जो मूल्य है उसमें आपको कुछ कम पैसे देने पड़ेंगे, उसी को सेल या बट्टा या छूट कहा जाता है है ना। मैं आपको थोड़ा समझाने की, समझाने का कोशिश करता हूँ, ठीक है। देखिए, मान लेते हैं कि कोई कपड़ा आपने खरीदा, ठीक है, जैसे जीन्स मान ले खरीदा आपने, वो जीन्स का दाम है मान लेते हैं कि पाँच सौ रुपये, ठीक है, और उसमें जो है वो दस प्रतिशत क्या है छूट दिया गया है। तो ये दस प्रतिशत जो छूट दिया गया है तो उसको कैसे निकालेंगे, है ना, इस छूट को कैसे निकालेंगे बताइए। तो उसको छूट निकालने का तरीका ये जो दस प्रतिशत जो है वो जो जीन्स का जो दाम है उसे हम गुना करेंगे और नीचे में क्या होगा, सौ होगा, ठीक है। एक जीरो जीरो कटेगा, एक जीरो जीरो कटेगा, अब क्या होगा, दस बचा और पाँच बचा, आखिर गुना होगा कितना होगा, दस को पाँच से गुना करेंगे कितना होगा, पचास। मतलब जो है आपको कितना छूट मिला उस जीन्स में, पचास रुपया। मतलब कि आपको जो है उस जीन्स में पाँच सौ नहीं देना पड़ेगा, आपको आपको कितना देना पड़ेगा, पाँच सौ में पचास घटाएंगे तो कितना देना पड़ेगा, साढ़े चार सौ देना पड़ेगा, है ना। इसी को छूट बोला जाता है और इसी तरीके से छूट निकाला जाता है ना। दूसरा उदाहरण लेते हैं। अब मान लेते हैं कि आप जो है दो सौ रुपये का क्या किए, आप किताब खरीदे, ठीक है, क्या खरीदे, किताब खरीदे। उसमें से बोला गया है कि आपको जो है पच्चीस प्रतिशत क्या गया है, छूट दिया गया है। तो आपको जो है वो किताब एक्चुअली में पच-, दो सौ नहीं देना पड़ेगा, उसमें से आपको पच्चीस प्रतिशत क्या है छूट दिया है। तो एक्चुअली में पच्चीस प्रतिशत कितना छूट दिया है वो निकालते हैं। तो इस पच्चीस को जो है किससे गुना करना पड़ेगा, इस दो से, और नीचे में लिखेंगे सौ, ठीक है। तो एक जीरो जीरो कट, एक जीरो जीरो कट, कितना बचा, पच्चीस गुना दो कितना होगा, पचास, मतलब जो है आपको पचास रुपया का छूट दिया गया है। आपको जो है इस दो सौ रुपये किताब का मूल्य देना नहीं पड़ेगा, आपको कितना देना पड़ेगा, आपको जो है इस को जो है इसमें पचास रुपये छूट दिया है तो पचास दो सौ में से दो सौ में जो है अब पचास घटाएंगे तो कितना होगा, डेढ़ सौ। मतलब आपको कितना देना पड़ेगा, डेढ़ सौ। तो आपका बचत कितना हुआ, आपके पास कितना बचा, पचास रुपये। तो इसी प्रकार से छूट बट्टा निकाला जाता है, है ना। तो मैं अब जो मैं क्वेश्चन में बताता हूँ, ठीक है। देखिए, और ये जो फॉर्मूला है आप इसको याद कर लेंगे, ठीक है। देखिए फॉर्मूला यहाँ पर दिया हुआ है, ये फॉर्मूला सब आप याद कर लीजिएगा। तो यहाँ पर होता है विक्रय मूल्य बराबर अंकित मूल्य माइनस बट्टा, ठीक है। यहाँ पर अंकित मूल्य क्या है, विक्रय मूल्य क्या है, वो मैं बताता हूँ। देखिए अंकित मूल्य मतलब हुआ कि आप जीन्स का जो मूल्य है, मान लीजिए कि पाँच सौ रुपये का जीन्स है, ठीक है, उसको बोलते हैं अंकित मूल्य। अब जो है, अब ये जो जीन्स जो है उसका अंकित मूल्य कितना, पाँच सौ है। अब उसने क्या किया, साढ़े चार सौ में, छः सौ में बेचा, उसको क्या बोलते हैं, विक्रय मूल्य, ठीक है। जिसका दाम है पाँच सौ उसको अंकित मूल्य बोलेंगे, जिसको मतलब खरीदा उसको बोलते हैं अंकित मूल्य। अब उसको बेचा उसको बोलते हैं विक्रय मूल्य, ठीक है। बट्टा तो आप लोग समझ ही गए, तो मैं ये फॉर्मूला जो बोलूँगा आप लोग याद कर लीजिए। विक्रय मूल्य बराबर अंकित मूल्य माइनस बट्टा, जिसको बट्टा को बोलते हैं छूट की राशि, ठीक है। दूसरा फॉर्मूला है बट्टा, बट्टा बराबर होता है अंकित मूल्य माइनस विक्रय मूल्य, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन ये यह है कि, कि एक घड़ी का अंकित मूल्य कितना है, दो हज़ार पाँच सौ रुपये। इस पर दस प्रतिशत बट्टा दिया जाता है, तो बताइए बट्टे की राशि क्या है, इसका विक्रय मूल्य क्या है, है ना। देखिए यही बोल रहा है कि यह जो घड़ी का जो अंकित मूल्य है, ये अंकित मूल्य मतलब उस पर दाम है, अंकित मूल्य इसी को बोला जाता है, है ना। अब यहाँ पर क्या बोला कि दस प्रतिशत छूट दिया गया, तो इसका विक्रय मूल्य कितना होगा, उस पर दस प्रतिशत छूट देने के बाद वो जो दस प्रतिशत छूट देने के बाद उसका विक्रय मूल्य कितना होगा, है ना। तो पहले आप क्या करते हैं, बट्टे की राशि निकाल लेते हैं एक नंबर का, ठीक है। तो पहले हम लोग क्या करेंगे, घड़ी का जो है अंकित मूल्य लिखेंगे, कितना है, अढ़ाई सौ, अढ़ाई सौ नहीं है, दो हज़ार पाँच सौ है। तो बट्टे की राशि कैसे निकालें, तो बट्टे की राशि कैसे निकालेंगे? ये जो जो बट्टा दिया गया है, ये दस दस प्रतिशत जो बट्टा दिया है वो अंकित मान से गुना करेंगे, नीचे में सौ होगा तो एक जीरो जीरो कटेगा, एक जीरो जीरो कटेगा, तो मतलब कितना होगा यहाँ पर अढ़ाई सौ। मतलब मतलब बट्टे की राशि क्या है अढ़ाई सौ। मतलब जो है कि दो दो हज़ार पाँच सौ जो घड़ी जो में उसको आपको कितना बचत होगा, अढ़ाई सौ बचत होगा। अब दूसरा में क्वेश्चन बोला इसका विक्रय मूल्य कितना होगा, तो विक्रय मूल्य क्या होगा, देखिए विक्रय मूल्य बराबर अंकित मूल्य माइनस बट्टा, है ना। फॉर्मूला मैंने आपको यहीं पर बताया था कि ये फॉर्मूला याद कर लीजिए, विक्रय मूल्य बराबर अंकित मूल्य माइनस बट्टा। देखिए इसी यहाँ लिखा है कि नहीं, तो यहाँ पर अंकित मूल्य लिखेंगे और यहाँ बट्टा जितना दिया गया, अब अढ़ाई सौ में सॉरी दो हज़ार पाँच सौ में अढ़ाई सौ घटाएंगे तो कितना बचेगा, दो हज़ार दो सौ पचास, ठीक है, ये आपका विक्रय मूल्य होगा, ठीक है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन ये कह रहा है कि एक प्रेशर कुकर का अंकित मूल्य साढ़े चार सौ रुपया है और यह छः साढ़े छः सौ में उपलब्ध है। ज्ञात कीजिए बट्टे का राशि, बट्टे की दर, है ना। तो यहाँ पर जो है अंकित मूल्य कितना दिया हुआ है, साढ़े चार सौ और और तीन सौ साठ में क्या ये उपलब्ध है। मतलब कि यहाँ पर जो प्रेशर कुकर का अंकित मूल्य साढ़े चार सौ है और वो जो बेच रहा है कितना, तीन सौ साठ में। तो यहाँ पर बट्टे का राशि ज्ञात करना है और बट्टे का दर, ठीक है। तो यहाँ पर बट्टे का जो राशि है तो ये फॉर्मूला के जरिए बनेगा, ठीक है। मैं थोड़ा आपको दिखा देता हूँ। ये जो आपका नीचे जो फॉर्मूला है ना, बट्टे बट्टा बराबर अंकित मूल्य माइनस विक्रय मूल्य, इसके जरिए बनेगा, ठीक है। मैं यहीं पर ये फॉर्मूला यहाँ पर लिखा हूँ। देखिए बट्टे का राशि बराबर अंकित मूल्य माइनस विक्रय मूल्य। तो यहाँ पर जो है अंकित मूल्य कितना है, साढ़े चार सौ। आप जो है आप लोग यहाँ पर लिख लीजिएगा कि प्रेशर कुकर का अंकित मूल्य और प्रेशर कुकर का विक्रय मूल्य। तो अंकित मूल्य जो है साढ़े चार सौ है और प्रेशर कुकर का विक्रय मूल्य तीन सौ साठ रुपया, ठीक है। आप यहाँ लिख लीजिएगा, मैंने लिखना भूल गया, ठीक है। तो अंकित मूल्य जो है यहाँ पर कितना है, साढ़े चार सौ और विक्रय मूल्य तीन सौ साठ रुपया। तो साढ़े चार सौ में तो तीन सौ साठ जाए तो कितना बचेगा, नब्बे रुपया, ठीक है। ये हो गया बट्टे का राशि मतलब कितना उस पर छूट दिया जा रहा है, वो नब्बे रुपये छूट दिया जा रहा है है ना। अब इसका बट्टे की दर ज्ञात करें, मतलब प्रतिशत ज्ञात करेंगे, आखिर ये जो नब्बे प्रतिशत जो है राशि आया उसका कितना छूट दिया गया। तो देखिए यहाँ पर निकाल इसका फॉर्मूला होता है यहाँ, तो बट्टे की दर बराबर क्या होता है, बट्टा गुना सौ बट सॉरी बट्टा गुना सौ बट्टा अंकित मूल्य, और बट्टे के दर को ये प्रतिशत बट्टा भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर बट्टा मेरा कितना है, नब्बे है, है ना, नब्बे लिखें, सौ तो रहेगा, और अंकित मूल्य कितना, साढ़े चार सौ है, है ना। पहले मैंने क्या किया, एक जीरो जीरो को यहाँ से काटा और मैं नौ को और पैंतालीस को काटा, नौ का पड़ा में एक बार आया और पैंतालीस नौ का पड़ा में पाँच बार में आता है। मैंने फिर पाँच को क्या किया, सौ से काटा, तो सौ कितना बार में आता है, पाँच का पहाड़ा बीस बार में आता है, ठीक है। तो आंसर कितना होगा, बीस प्रतिशत, ठीक है। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। मैं आप, आप चलता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन की, ठीक है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, यहाँ बोला जा रहा है कि शरद ऋतु की समाप्ति में दस प्रतिशत बट्टा मिलने पर एक स्वेटर साढ़े चार सौ में उपलब्ध है, स्वेटर का अंकित मूल्य ज्ञात कीजिए। यहाँ जो है अंकित मूल्य दिया हुआ नहीं है, यहाँ पर निकालना है, है ना। और स्वेटर का जो है वो स्वेटर का जो विक्रय मूल्य है यहाँ पर साढ़े चार सौ हो रहा है और उस पर कितना बटा दिया जाए, दस प्रतिशत बटा दिया जा रहा है। तो यहाँ पर अंकित मूल्य नहीं दिया गया, तो यहाँ पर क्या करना पड़ेगा आपको, यहाँ पर मानना पड़ेगा कि इस स्वेटर का अंकित मूल्य कितना है, सौ रुपया मानेंगे, और ये सौ ही मानेंगे क्योंकि जो है यहाँ जो दस प्रतिशत जो बट्टा दिया गया है तो सौ ही में दिया हो दिया जाएगा ना, यहाँ तो दो सौ में नहीं मान सकते, है ना। प्रतिशत का ही रूल है कि आप सौ ही में कुछ ले सकते हैं। तो यहाँ क्या करेंगे कि माना कि माना कि स्वेटर का अंकित मूल्य कितना है, सौ रुपया, इसी के जरिए हम निकालेंगे, ठीक है। तो बट्टे की राशि राशि क्या होगा, तो बट्टे की राशि क्या होगा कि यहाँ पर तो पहले से ही दस राशि निकालना है, प्रतिशत तो दिया हुआ, राशि निकालेंगे। यहाँ कितना है, प्रतिशत बटा दिया है दस, इसको गुना करेंगे कितना से, सौ बटा सौ, मतलब यह अंकित मूल्य है सौ, तो सौ सौ कटेगा तो कितना बचेगा दस, मतलब बट्टे की राशि कितना है दस। और स्वेटर का विक्रय मूल्य कितना होगा, सौ में, यहाँ सौ में, तो सौ में से दस घटाएंगे कितना, नब्बे रुपया होगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, देखेंगे कि स्वेटर का विक्रय मूल्य नब्बे पर अंकित मूल्य कितना है, यहाँ पर सौ रुपया है, तो स्वेटर का एक मूल्य पर अंकित मूल्य कितना होगा, सौ बटा नब्बे। तो इसी प्रकार तो पैंतालीस पैंतालीस सॉरी साढ़े चार सौ रुपये पर जो विक्रय मूल्य हो रहा है स्वेटर, तो उसका अंकित मूल्य कितना होगा, वही हम लोग यहाँ निकालें। यहाँ कितना है, सौ बटा नब्बे गुना कितना होगा, साढ़े चार सौ होगा, है ना। तो नब्बे को पैंतालीस से काटे ना। पहले ज़ीरो ज़ीरो को मैंने काटा, उसके बाद नौ का पड़ा से काटा नौ को और पैंतालीस को काटा पाँच बार में, ठीक है। और यहाँ बचा सौ और यहाँ पर पाँच, और गुना होगा कितना आएगा पाँच सौ, ठीक है। आपको शायद समझ में नहीं आएगा, नहीं नहीं आया होगा, मैं फिर से बता देता हूँ कि यहाँ पर जो है अंकित मूल्य दिया हुआ नहीं है, तो यहाँ पर क्या करेंगे, आपको जो है सौ मानना पड़ेगा अंकित मूल्य। अब उसी सौ के अंडर जो है वो बट्टा निकालना पड़ेगा कि उसमें कितना राशि दिया गया है ना। आखिर जो बट्टा प्रतिशत दिया रहता है तो अंकित मूल्य के जरिए निकालते हैं ना, हम्म, तो वही हम लोग यहाँ पर किए हैं, ठीक है। तो और स्वेटर का बिक्री मूल्य कितना होगा हम्म, बताइए। वहाँ पर जो सौ रुपये इसका अंकित मूल्य है उसमें से दस प्रतिशत छूट दिया है तो नब्बे होगा ना। जो माने हैं अंकित मूल्य उसके जरिए हम निकालें, ठीक है। इसका मतलब है कि नब्बे रुपये बिक्री मूल्य पर उसका अंकित मूल्य कितना है, सौ रुपये, ठीक है। लेकिन पैंतालीस साढ़े चार सौ रुपये पर एक्चुअली में तो इस स्वेटर का दाम कितना है, साढ़े चार सौ है ना, तो साढ़े चार सौ में बिक्री मूल्य पर उसका अंकित मूल्य कितना होगा। यहाँ तो बता रहा है कि नब्बे रुपये बिक्री मूल्य पर स्वेटर का अंकित मूल्य कितना है, सौ है, साढ़े चार सौ पर कितना होगा। तो पहले हम क्या करेंगे कि एक रुपये बिक्री मूल्य पर स्वेटर का अंकित मूल्य कितना होगा पहले वो निकालेंगे, है ना। तो पहले यहाँ पर दिया हुआ है कि निकालें हम कि स्वेटर का विक्रय मूल्य नब्बे पर अंकित मूल्य कितना है, सौ रुपया है, है ना। तो पहले फिर मैंने क्या किया, एक विक्रय मूल्य एक पर निकाला कितना आया, सौ बटा नब्बे। तो इसी प्रकार साढ़े चार सौ रुपये पर विक्रय मूल्य पर अंकित मूल्य कितना होगा, यही होगा पाँच सौ रुपये, है ना। और मैं आशा करता हूँ कि आपको वीडियो समझ में आ गया होगा। आज का वीडियो यहीं समाप्त करते हैं, धन्यवाद।